हेलो साथियों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में ना हम आपको थर्टी बाय ये थर्टी नहीं है, इसका साइज़ कम है, ट्वेंटी सिक्स ऐसा है विड्थ में। फिर यहाँ से थोड़ी सी साइज़ इंक्रीज़ हुआ, सो टोटल आपका बनता है twenty two plus twelve feet. तो इस तरह से बना हुआ है। सो इस घर का जो है आज मैं आपको नक्शा दिखाता हूँ डिटेल में, और उसके साथ मेरे पास सेंटर लाइन प्लान भी है, वो भी देख लीजिएगा। एंड हमारे जो सर्विस में आपको मिलता है, प्लान मिलता है, उसके बाद centre line plan, three D front elevation design, three D cut section मिलता है, फिर प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिकल ड्राइंग, ये सर्विसेज। उसके अलावा आप चाहते हैं कि आपका आ, घर किस तरह से दिखा, वो उसको फ्रंट एलिवेशन। उसके अलावा भी नेक्स्ट जो आता कॉलम साइज़, कॉलम का साइज़, कॉलम के अंदर कितने एम का rod, beam, RCC, structural details, तो सभी का एक अलग अलग फीस रहता है। आप हमें संपर्क कर सकते हैं mobile number eight zero nine five six one five double one three, ये मेरा मोबाइल नंबर है, इस पर आप संपर्क कर लीजिएगा आपको जो भी सर्विस चाहिए। अब हम देखते हैं प्लान, let's see. देखिएगा ये प्लान में ये आता आपका ग्राउंड फ्लोर, ये है आपका first floor. So ground floor में कंसिस्ट करता है एक पार्किंग है आपका 11 फीट 6 इंच। फर्स्ट दिशा बताता हूँ, ये ईस्ट फेसिंग की तरफ रोड है। उसके बाद जो क्लाइंट का जो घर है देखो वो ऐसा एंड पे है, ईस्ट फेसिंग। क्लाइंट का जो प्लॉट है ऐसा थर्टी फीट था, फिर उसके बाद ये बारह फीट ऐसा बड़े सो था। नेक्स्ट नॉर्थ की फेस इधर सोलह फीट था। सो ऐसा जेड टाइप में था, एल शेप में। यहाँ जगह शायद किसी और का था वो। और इधर जो है उनका गार्डन है, सो गार्डन एरिया है, तो उन्होंने पूरा फुल कवर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इधर इन्होंने जगह छोड़ना बोल के कोई ये नहीं था, कंपलसरी नहीं था। ये पार्किंग यहाँ से एक फर्स्ट दरवाजे का साइज़, यहाँ पर विंडो आ जाता है। ये आता आपका Double height hall, यानी कि इसके ऊपर कोई भी छत नहीं आता है। उनका एक ख्वाहिश है कि एक अल्ट्रा लग्जरी मॉडर्न हाउस बनाना बोल के इसके ऊपर कोई छत नहीं आता। यहाँ से पीछे की तरफ इतना उनका भी एक जगह था ओपन गार्डन टाइप में, बारह बाय अठारह फुट का। ओके, यहाँ से बेडरूम नंबर दो, चौदह बाय ग्यारह फुट छः इंच का एक दूसरा वाला बेडरूम आता है। और यहाँ पर जो है ऑफसेट तीन फुट का ऑफसेट है। एंड इधर देखिएगा एक विंडो दिया गया है छः फुट का। यहाँ पर शेल्व्स आते हैं, अलमीरा, बेड का पोजीशन, फिर उसके बाद बाहर जाने के लिए जगह, ऐसा ऐसा जाना पड़ता है। और फिर यहाँ पर एक सीढ़ी लिया गया, dining area and common toilet and bath सात बाय चार फुट में। इधर देखिएगा इसका दरवाजे का साइज़ तीन फुट दिया गया और इसका तीन फुट चार इंच, थोड़ा बड़ा रहना चाहिए। शेल्व्स यहाँ पर बनाए समझो। इधर जो है ना आपको कुछ लाइटिंग बटन्स आते हैं ना, इलेक्ट्रिक सॉकेट, उसके लिए जगह मिलता। बेडरूम नंबर वन, इधर से अटैच टॉयलेट एंड बाथ है यहाँ पर। इधर एक विंडो लिया है इसके ठीक इसके सामने।
ये और एक विंडो है छः फुट ऐसा विड्थ में है, हाइट पे जो है चार फुट आते हैं ऑलमोस्ट। शेल्व्स छः बाय अठारह, कॉमन टॉयलेट बाद स्टेयरकेस। ये किचन एल शेप में लिया गया। इधर एक छोटा सा पूजा रूम, राउंड वेंटिलेटर लीजिएगा, अठारह इंच का अच्छा दिखता है। वेंटिलेटर के लिए जो बीस लीटर का बकेट रहते देखो, वो रख के ईंट का काम कर लीजिएगा, सो राउंड वेंटिलेटर आपको मिलता है लिंटल के नीचे। यहाँ पर किचन में एक विंडो, यहाँ पर एक विंडो। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। और एक चीज़ दोस्तों, यहाँ पर थोड़ी सी स्पैन ज़्यादा है बोल के नौ बाय अठारह इंच का कॉलम दिए गए, दो वाला कॉलम, दो कॉलम ग्रीन कलर के देख रहे हैं ना, वो वाला। और कहीं कभी भी क्या करना, फुटिंग डालने के बाद कॉलम बेसमेंट लेवल करना, उसके बाद ब्रिक वर्क करना, उसके बाद नेक्स्ट प्लिंथ बीम डाल के फिर उसके ऊपर ब्रिक वर्क करके लिंटल डालना, लिंटल डालने के बाद ब्रिक वर्क करके फिर रूफ स्लैब डालना। वैसा कर लीजिएगा तो लोड जो है ना सिर्फ कॉलम के ऊपर नहीं, दीवार के ऊपर भी आता है, तो ऐसा वाला करने से और बेटर रहता है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं फर्स्ट फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर पे देखिएगा ये सीढ़ी जो है, और एक चीज़, अगर आप यहाँ से शुरू करें समझो तो डाइनिंग एरिया बना सकते हैं। यहाँ से शुरू करें क्लॉकवाइज तो आपका डाइनिंग ये पूरा बिगाड़ जाता है, तो उसकी वजह से जो है दोस्तों क्लॉकवाइज कर लीजिएगा, सो that dining भी आराम से बैठ जाता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये एल शेप में ऐसे लिएगा, यहाँ से फर्स्ट फ्लोर आ गए, इधर से ये वाला बेडरूम को जाने के लिए रास्ता मिलेगा, यहाँ से सिट आउट को जाने के लिए रास्ता मिल जाता है। तो तेरह बाई ग्यारह फुट में आता है। यहाँ पे एक विंडो, इधर एक विंडो, कोई बालकनी नहीं है इसके लिए, इसको जो है बालकनी आता। और एक चीज़, अगर आप चाहते हैं कि आपका बाल सिट आउट से बालकनी में नहीं जाना और नॉर्थ वेस्ट की तरफ इन्होंने एक ओपन टेरेस रखा गया, सो इधर अब बेडरूम से जाना पड़ता, ऐसा नहीं जाना बोले तो क्या करना, यहाँ पे है ना इतना स्लैब जो है फुल आप लेते देखो, ऐसा लेना चाहिए, सो that इधर ऐसा आगे आके पैसेज के जैसा बनाना, बाकी का खुला छोड़ देना, तो इधर से भी जा सकते हैं, यहाँ से भी। सो दो टाइप का नक्शा दिया था। तो इसी तरह से आपको और भी सर्विस मिलेगा हमारे इस चैनल ये। तो दोस्तों जो कोई भी चाहते हैं कि हमारे से ऐसा एक प्लान, अच्छा प्लान, एक वर्किंग प्लान देते हैं, ऐसा नहीं है कि चुप मोटा मोटा में दे के फिर बाद में क्यों बोलो, हमको आपका तकलीफ़ मालूम रहता, आप कितना इन्वेस्टमेंट करके बनाते हैं। प्लान क्या है, एक दो हज़ार दिए तो प्लान मिल जाते हैं, बट जहाँ तक आप सोचते देखो उससे आगे की सोच रख के हम प्लानिंग देते हैं। ओके, संपर्क कर सकते हैं mobile number eight zero nine five six one five double one three. धन्यवाद।